Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, अगर लास्ट के दो महीने की बात करें तो उन दो महीनों में हम लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा है। स्टैटिक जीके पढ़ा हम लोगों ने बहुत, करेंट अफेयर्स पढ़ा, history, geography, science, biology, current affairs, computer, बहुत सारी चीज़ हम लोगों ने पढ़ा है इस, अपने इस लास्ट के दो महीने की बात करें तो। देखिए, अभी क्या है कि इस सेशन का लेने का क्या पर्पस है। अब यहाँ पर एकदम ईमानदारी से आपको टेस्ट की तरह फील करना है कि मैं टेस्ट दे रहा हूँ। और जो CGL 2019 के 3 मार्च के फर्स्ट शिफ्ट में जो पेपर आया, मान के चलिए कि अगर वो पेपर आप दे रहे होते, जो भी नॉलेज है इस वक्त के हिसाब से, अगर वो सेम पेपर आपके सामने आता है तो आपका क्या परफॉर्मेंस रहेगा वो जज करना है। मेरा टारगेट है आप सभी स्टूडेंट्स को 40 मार्क्स तक पहुंचाना। 40 मार्क्स इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जीके में 40 मार्क्स का मतलब हो गया कि सिलेक्शन आपका 100 नहीं 200% एकदम कंफर्म मानिए। तो ईमानदारी से अगर आप सीरियस एस्पिरेंट्स हैं, अभी से लेकर जब तक ये टेस्ट चलेगा एकदम ईमानदारी से दीजिए और देखिए कि क्या आप 20 क्वेश्चन सही सही बना पा रहे हैं कि नहीं। अगर 20 नहीं भी बना पा रहे, इस वक्त जो भी आपका स्कोर है 30 प्लस है, 35 है, अगर 40 प्लस है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं मैं या आप दोनों का मेहनत हम लोगों का रंग लाया है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं और ये जो सीरीज़ है टोटल 18 पेपर हुआ, यानी कि 18 टेस्ट मैं आपका 18 डेज़ के अंदर मैं ले लूँगा, ठीक है। तो ये वाले सेशन को अटेंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, समझ रहे हैं। मुझे लगता है कि आप लोग इस चीज़ के लिए मुझे अप्रिशिएट भी करेंगे और इस बात के लिए आप लाइक भी करेंगे इस वीडियो को, ठीक है फ्रेंड्स। रेडी हैं आप लोग? यस, बिल्कुल रेडी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन के साथ, देखिए क्या होता है। तो आप सभी को मेरे तरफ से ऑल द बेस्ट. पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। As of February 2020 who is the president of Sri Lanka? फरवरी 2020 तक श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? आपको एक क्वेश्चन के लिए सिर्फ और सिर्फ 3 सेकंड का मैं टाइम देने वाला हूं, ठीक है। क्या होगा आंसर? ये जो लाइव चैट चल रहा है जिसमें आपके साथ आपके बहुत सारे दोस्त लोग भी एग्जाम दे रहे हैं, तो वो लोग भी आंसर दे रहे होंगे और अभी तक दे दिए हुए होंगे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? गोटबया राजपक्षे जो है इसका करेक्ट आंसर है। श्रीलंका का जो प्रेसिडेंट है जो कि अभी नियुक्त हुए थे हाल में ही, उनका नाम क्या है? गोटबया राजपक्षे। अगर हम बात करें यहाँ के प्राइम मिनिस्टर की, तो प्राइम मिनिस्टर कौन है? महिंदा राजपक्षे यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। यहाँ पर जो ऑफिशियल लैंग्वेज होता है श्रीलंका का, वो कौन सा लैंग्वेज होता है? तो सिन्हाला जो है यहाँ का लैंग्वेज है ऑफिशियल। क्या नाम है? एस I N Sinhala जो है यहाँ का ऑफिशियल लैंग्वेज है, ठीक है। यहाँ का लार्जेस्ट सिटी कौन सा है? तो लार्जेस्ट सिटी है कोलंबो। याद रहेगा इतना चीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। As on January 2020 Shri Bhupesh Baghel is the chief minister of which of the following state? जनवरी 2020 तक जो भूपेश बघेल है वो किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं? ये आपका सेकंड क्वेश्चन है।
और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यस, वेरी गुड, छत्तीसगढ़ इसका राइट आंसर है। छत्तीसगढ़ इसका राइट आंसर है। तो देखिए छत्तीसगढ़ के सीएम तो हो गए आपके भूपेश बघेल, तो यहाँ के गवर्नर कौन हो गए? तो गवर्नर हो गए आपके अनुसुईया यूके जो है यहाँ के गवर्नर है। राज्यसभा सीट की बात करें यहाँ पर तो टोटल पाँच राज्यसभा सीट है यहाँ पर। लोकसभा सीट की बात करें तो टोटल ग्यारह यहाँ पर लोकसभा सीट है छत्तीसगढ़ का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। आपको बताना है कि जो डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन हुआ था उसका क्रेडिट किसको जाता है और जिसके लिए 1932 में इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था। क्या होगा correct answer? Discovery of neutron, very good. और इसका राइट आंसर हो जाएगा जेम्स चैडविक। जेम्स चैडविक इसका राइट आंसर है। इनको ये एक ब्रिटिश फिजिक्स थे, ठीक है, जिन्होंने न्यूट्रॉन का डिस्कवर किया था न्यूट्रॉन को। और इनका जन्म 20 अक्टूबर 1891 को इनका जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु कब हुई थी? 24 जुलाई 1974 में इनकी मृत्यु हुई थी। और ये जाने जाते हैं डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन के लिए, जेम्स चैडविक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, ठीक है, द्रोणावल्ली हरिका जो है ये किस खेल से संबंधित है? इनको हाल में ही पद्मश्री के अवार्ड के अवार्ड से भी नवाजा गया था। ये कौन है, किस खेल से संबंधित है? For which of the following sports was Dronavalli Harika conferred with the prestigious Padma Shri award? Very good, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चेस। ये जो द्रोणावल्ली हरिका है, ये जो आप देख रहे हैं, ये आपको चेस, ये चेस खेलती हैं, ठीक है, इंडियन चेस ग्रैंड मास्टर है ये। और इन्होंने तीन बार ब्रॉन्ज मेडल जीता है, किसमें? वुमेन्स वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप में। 2012 में इन्होंने एक बार ब्रॉन्ज मेडल जीता, 2015 में इन्होंने एक बार ब्रॉन्ज मेडल जीता, फिर इन्होंने 2017 में भी ब्रॉन्ज मेडल जीता था। और तीनों जो है वो उन्होंने वुमेन्स वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप में जीता था। और 2019 में इनको पद्मश्री से नवाजा गया, ठीक है, इनको मिला है पद्मश्री। तो आपने देखा कि पद्मश्री, अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये आ, होता है कि जो इस क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में कि कोई स्पोर्ट्स प्लेयर का नाम दे देगा, जैसे यहाँ पर दे दिया, और आपको बोलेगा कि वो किस खेल से संबंधित है, समझ रहे हैं। तो अब कंफ्यूज होता है इतने प्लेयर है भाई किसको याद रखें। तो देखिए जिनको अभी आपको टेंशन वैसे लेना नहीं है, मैं खुद एक लिस्ट तैयार कर रहा हूँ जहाँ पर जिसको भी अवार्ड मिला हो, ठीक है, कोई कैप्टन बना हो, इस सब टाइप का एक लिस्ट पूरा तैयार कर रहे हैं, उसी में से क्वेश्चन आएगा। अगर और आप खुद से भी तैयारी मतलब इसको कर लीजिएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह है कि who is the first and currently the only batsman to score double hundreds in four consecutive test series. मतलब ला, अ, चार, आ, कन-, लगातार जो है टेस्ट सीरीज में इन्होंने सेंचुरी मारा है, वो भी डबल सेंचुरी। लगातार चार टेस्ट सीरीज में दोहरा शतक लगाने वाले वे एकमात्र बल्लेबाज हैं, और वो कौन है? हम सबके फेवरेट विराट कोहली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। विराट कोहली ही वो ऐसे पर्सन है, बैट-, बैट्समैन है जिन्होंने लगातार डबल सेंचुरी मारा है फोर कंसेक्यूटिव टेस्ट सीरीज में। ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। ठीक है, कोलाथुंडू और वल्लुवनाद और थे, आ, थेकु मुकूर जो है ये एक एंशियंट स्मॉल टाइम्स किंगडम था एक समय पे, वो किस राज्य में ये था? ठीक है, थोड़ा <laughs> डिफ-, मतलब कुछ टेढ़ा मेरा नाम है। ठीक है, कोलाथुंडू, आ, वल्लुवनाद और थेकु मुकूर जो है ये आपका किस, आ, जो एंशियंट किंगडम है वहाँ किस राज्य का था वो स्मॉल किंगडम? और इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाता है केरला। ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने कराया भी है। तो केरला से ये, ये केरला का ही जो है एक आपको स्मॉल किंगडम था वहाँ पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपने, आपके सामने ये है कि जो सर थॉमस जो, रॉय जो हैं ये came as an official ambassador from King James one of England to which Mughal emperor court. ठीक है, किस मुगल दरबार में, मुगल सम्राट के दरबार में जो है सर थॉमस रॉय आए थे, जो कि, जो कि किसका नेतृत्व कर रहे थे? वो एक राजदूत थे, किसके? इंग्लैंड के। तो वो किसके, आ, दरबार में आए थे, किस मुगल सम्राट के दरबार में आए थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जहांगीर। ठीक है, जहांगीर जो कि फोर्थ मुगल एम्पायर थे, जिनका कार्यकाल 1605 से स्टार्ट हुआ था अकबर के मृत्यु के बाद, और उसके बाद से लेकर इनके मृत्यु तक जो है यानी कि 1627 तक जो है ये, आ, रहे थे, अपने गद्दी पर बैठे हुए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, name the media company that purchased the legendary studio of twenty first century Fox. वो कौन सा मीडिया कंपनी है जिसने, आ, लीजेंडरी स्टूडियो जो है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी फॉक्स को खरीद लिया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डिज्नी। डिज्नी जो है इसका करेक्ट आंसर है। वेरी गुड। चलिए एक और क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं कि what is the more common name for solid carbon dioxide. What is the more common name for solid carbon dioxide? Solid carbon dioxide का और किस नाम से वो जाना जाता है? क्या होगा आंसर? यस, ड्राई आइस। ठीक है, ड्राई आइस। कार्बन डाइऑक्साइड क्या करते हैं हम लोग, इसका फॉर्मूला क्या है? CO2। ठीक है, ड्राई आइस के नाम से भी ये जाना जाता है, इसका कॉमन नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इनमें से जो चार ऑप्शन दिया हुआ है कौन सा ह्यूमन ईयर का पार्ट नहीं है? Which of these bones is not a part of human ear? क्या होगा करेक्ट आंसर इसका?
इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फेमर, ठीक है, फेमर ये नहीं है। ह्यूमन ईयर में कौन-कौन से बोन्स होते हैं? मैलस होते हैं, ठीक है, इनकस होता है, स्टेप्स होता है, एनवेल होता है, स्ट्रिप्स होता है, हैमर्स होता है, ये सब, अ, ह्यूमन के ईयर का बोन्स है, ठीक है। ये फेमर जो है ये नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी वो बुक है जो सलमान रश्दी द्वारा नहीं लिखी गई बुक है? Which of the following books is not written by Salman Rushdie? निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक सलमान रश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है, वो कौन सी बुक है? और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा an area of darkness. Very good. देखिए सलमान रश्दी जो कि ब्रिटिश इंडियन है, ओके, इनके द्वारा लिखी गई मिडनाइट चिल्ड्रन जो कि 1981 में इस बुक को लिखने के लिए उनको बुकर प्राइज भी जीते थे वो, ठीक है, बुकर प्राइज मिला था। बहुत पुरानी बुक थी इनके, बहुत फेमस मिडनाइट चिल्ड्रन। कितनी बार एग्जाम में पूछा गया कि मिडनाइट चिल्ड्रन के राइटर कौन है, तो इसके राइटर है सलमान रश्दी। क्यों ये पूछा जाता है एग्जाम में बार बार? क्योंकि इस बुक के लिए उनको बुकर प्राइज भी मिला था, ठीक है। द स्टैनिक वर्सेस ये भी है, सेम भी सलमान रश्दी के द्वारा लिखी गई बुक है। और ये जो आप देख रहे हैं एरिया ऑफ डार्कनेस, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो वी एस नायपॉल, ठीक है, ये भी बहुत प्रख्यात लेखक हैं, इनके द्वारा लिखी गई बुक है the area of darkness. Next question है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? और ये क्वेश्चन चार, अ, तीन से चार बार आपके एग्जाम में पूछा गया था सीजीएल में ही। आप देखिएगा, मैं आपको ये करवा रहा हूँ ना सेट, आज तो फर्स्ट शिफ्ट है, लास्ट सेट होते होते तक आपको ये तीन बार दिख जाएगा, तीन से चार बार। तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर कहाँ है? और मैंने आपको बताया भी था इसका हेडक्वार्टर ट्रिक याद करने के लिए कि फूड है, फूड कहाँ खाइएगा आप, कहाँ खाना खाइएगा, तो रूम में खाइएगा, यानी कि रोम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैंने हेडक्वार्टर्स वाले, आ, सेशन में करवाया था ना आपको ट्रिक, अपना देसी ट्रिक अपना लगा के बताया था कि अरे इसको ऐसे याद कर लो तुम लोग। तो फूड कहाँ खाते हैं? रोम में खाते हैं, इसका हेडक्वार्टर यही हो जाएगा रोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये, आ, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जीएसटी, ठीक है, लॉटरी प्राइस के लिए कितना जीएसटी आपको देना पड़ता है, क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? 28% इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, 28% इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि from India who inaugurated the Kartarpur corridor and flagged off the first set of pilgrims to the final resting place of Sikhism founder Guru Nanak Dev. Kartarpur corridor के बारे में तो आपने सुना गया, सुना ही होगा, ठीक है। तो इसको इनाग्रेट किसने किया था, किसने इसका उद्घाटन किया था? वेरी गुड, इस क्वेश्चन का तो आंसर सबको पता था, नरेंद्र मोदी इसका राइट आंसर है। तो अभी तक आपका क्या परफॉर्मेंस चल रहा है, सब ठीक ठाक है ना? चलिए देखिए, लगभग 600 वर्ष के लिए त्याग दिए जाने के बाद सांची की खोज किस वर्ष में हुई थी? 600 साल तक कोई इसका था पता नहीं था, उसके बाद जो है बाद में फिर से डिस्कवर हुआ सांची। तो ये कब डिस्कवर हुआ था, ये भी क्वेश्चन मैंने करवाया आपको। जो लोग मेरा कंटिन्यूअसली वीडियो देख रहे हैं वो सब आपको लग रहा होगा कि आप ये पढ़े हुए हैं, तो इसका आंसर भी आपने सही टिक किया है। 1818 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 1818। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। देखिए जो scientific study of domestic dog, जो अब देखिए ये जीके में वन वर्ड पूछ दिया आपसे कि स्टडी ऑफ डोमेस्टिक डॉग को हम क्या कहते हैं। चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। इनमें से कौन सा शब्द घरेलू कुत्तों के वैज्ञानिक अध्ययन को से रिलेटेड है? और इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? साइनोलॉजी। ठीक है, टू इसका करेक्ट आंसर है। कंफ्यूज आ गए हैं क्या तीनों में? <laughs> चलिए साइनोलॉजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साइनोलॉजी किसको बोलते हैं? Scientific study of domestic dog. अब देखिए यहाँ पर आपको दिया हुआ है कार्पोलॉजी। अब कार्पोलॉजी किसको कहते हैं? ये the branch of botany, botany का ये ब्रांच है जो कि कंसर्न करता है with the study of fruits and seeds. ठीक है, फ्रूट्स एंड सीड्स के स्टडी को जो, इसके स्टडी को क्या कहते हैं हम लोग? कार्पोलॉजी। याद रहेगा ना, कार्पोलॉजी। और यहाँ पर कार्नियोलॉजी जो दिया हुआ है, कार्नियोलॉजी, इसका क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं, इसको, इसको किसके स्टडी को कहते हैं? The study of variation in size, shape and proportion of the skulls. Skulls होता है ना खोपड़ी, उसके साइज के बारे में, शेप के बारे में, इन सब के स्टडी को हम कहते हैं कार्नियोलॉजी। और कार्पोलॉजी किसको कहते हैं? <clears throat> कार्पोलॉजी कहते हैं हम लोग study of fruits and seeds को, और cynology study of domestic dogs. याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अरा-, अराकू वैली। अब ये तो क्वेश्चन करवाया गया स्टैटिक में कि अराकू वैली जो कि एक टूरिस्ट रिजॉर्ट है, ये किस, अ, कहाँ है? Located near which of this city of South Indians, किस सिटीज के है लोकेटेड? और इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हम्म, कोई एक्सक्यूज नहीं चलेगा, विशाखापट्टनम इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, विशाखापट्टनम याद रहेगा आप लोगों को, विशाखापट्टनम इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। देखिए जो इंडियन पेंटर, बहुत बड़े पेंटर हैं, ये छोटे मोटे नहीं, बहुत बड़े, ऐसे लगाना पड़ता है, बहुत बड़े पेंटर। ठीक है, मकबूल फिदा हसन। अब देखिए कुछ लोग कंफ्यूज हो गए ये नाम सुनकर कि मकबूल फिदा हसन ये कौन आ गया भाई। तो एम एफ हुसैन का नाम तो आपने सुना ही होगा, एम एफ हुसैन साहब, तो यस ये वही है, उनका पूरा नाम है, यहाँ पर दिया हुआ है मकबूल फिदा हसन। तो ये, ये क्वेश्चन क्या आपसे पूछा गया है कि Maqbool Fida Hasan predominantly used which of this animals to depict a lively and a free spirit in his paintings. जब वो पेंटिंग करते थे तो उसमें सबसे ज़्यादा वो कौन से एनिमल का यूज करते थे, बहुत बार करते थे।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हॉर्स इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, हॉर्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये है, the ruins of the ancient city Hampi, capital of Vijayanagara, is located in which present day Indian state. जो प्राचीन शहर हम्पी के खंडर विजयनगर की राजधानी वर्तमान में भारतीय राज्य में स्थित है। कौन से राज्य में स्थित है ये? और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Karnataka. Very good. Next question देखिए क्या है। देखिए यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है कि जो फिल्म था ना मिशन मंगल, उसमें लीडिंग लेडी कौन थी? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि leading lady in the film Mission Mangal. अब ये सब भी क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, इसका मतलब फिल्म देखना पड़ेगा, बट <laughs> ये सब ऐसा मूवी होता है जो कि आपको आएगा ही आंसर। अब इसके लिए ये नहीं कि मूवी देखते रहे बैठकर, ठीक है। तो मिशन मंगल की जो लेडी कौन थी, लीडिंग, लीडिंग लेडी कौन थी? तो यस, विद्या बालन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए कौन सा इंस्टीट्यूशन फिक्स करता है repo rate and reverse repo rate in India. अब ये क्वेश्चन तो बहुत ही इजी हो गया आपके लिए, और ये पता नहीं इस बॉल को आपने कहाँ मारा होगा, हे भगवान। क्या हो जाएगा correct answer? Reserve Bank of India. Reserve Bank of India इसका राइट आंसर है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट इसके रेट्स को फिक्स करता है। अब आरबीआई की बात हो रही है, थोड़ा सा जान लेते हैं आरबीआई के बारे में। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को तो सबसे पहली बात कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कहा जाता है, बैंकों का बाप, ऐसे समझिए देसी लैंग्वेज में कि बैंकों का जो बैंक होता है उसको कहते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसका हेड क्वार्टर कहाँ है? इसका हेड क्वार्टर मुंबई में है। ये इस्टेब्लिश्ड कब हुआ था? तो 1 अप्रैल 1935 को ये इस्टेब्लिश्ड हुआ था। और इसके गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास इसके गवर्नर हैं। अब देखिए बात है कि यहाँ पर रेपो रेट भी दिया हुआ है और रिवर्स रेपो रेट भी दिया हुआ है। तो रेपो रेट क्या होता है? अब देखिए कि आपको भी पता है कि अगर आपके पास पैसे की कमी हो जाएगी, मान के चलिए, तो आप किससे मांगने जाइएगा? अपने पापा के पास, ठीक है, कि अरे पापा पैसा ख़त्म हो गया, या डैड जो भी आप बोलते हो कि पापा। तो देखिए, तो यानी कि जब आपने पापा से पैसा मांगा, ठीक है, जब आपने पापा से पैसा मांगा तो ये पापा कौन है? बैंकों का बाप कौन होता है? ये होता है आरबीआई। मैं ऐसा समझा दे रहा हूँ कि कभी आप भूलेंगे नहीं, ठीक है, ये होता है आरबीआई। और देखिए कि जब यहाँ पर पैसे की कमी हुई, आपने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से पैसा लेने के लिए गए आप, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जब आपको पैसा देगा तो आपको फ्री में तो नहीं देगा, तो वहाँ पर एक रेट फिक्स करेगा वो कि ठीक है मैं तुमसे इतना रुपया रेट पे तुमको मैं पैसा दे रहा हूँ, इतना इंटरेस्ट मैं तुमको पैसा दे रहा हूँ। तो जब वो आरबीआई चार्ज करता है बैंकों के लिए रेट, तो वो होता है रेपो रेट।
अब क्या होता है कि देखिए कभी-कभी आप मान के चलिए यहाँ तो बेटा है, यहाँ बाप है। अब कभी-कभी बेटा के पास बहुत ज़्यादा पैसा हो गया, ठीक है, बहुत पैसा हो गया, तो वो क्या करेगा, वो सोचेगा कि मैं बैंक में देने से अच्छा है कि मैं अपने पापा को दे दूँ। तो ये अपना कुछ जो प्रॉफिट होता है, मतलब अपना पैसा बचा कर और जो प्रॉफिट इसको बचा, ठीक है, वो प्रॉफिट उठाकर वो दे दिया अपने बाप को, यानी बैंक को, आरबीआई को दे दिया। और जब ये आरबीआई जो आरबीआई को पैसा दिया और तब जो रेट वो देता है आरबीआई, अब इधर आरबीआई रेट दे रहा है कि ठीक है तुम मुझे पैसा दे रहे हो तो मैं तुमको अब चलो इस रेट पे तुम मेरे पास पैसा रख सकते हो, तो ये होता है रिवर्स रेपो रेट। समझ में आया आपको कि एक बार रेपो रेट का मतलब हो गया कि जब आरबीआई बैंक को पैसा देता है उसको हम कहते हैं, जिस रेट पे देता है उसको कहते हैं रेपो रेट, और जब बैंक पैसा जब देता है सरप्लस वाला उसको कहते हैं हम reverse repo rate. Next question देखते हैं कि red worms have structure named dash which help them in grinding their food. जो रेड वॉर्म्स होता है तो उसमें डैश नामक एक संरचना होती है जो उन्हें अपने भोजन को पीसने में मदद करती है, ठीक है, डाइजेस्ट में मदद करती है, उसको क्या कहते हैं? इसका आंसर कौन देने वाला है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गिजार्ड, ठीक है, गिजार्ड। अगर आपको नहीं भी पता है तो आप बस याद कर जाइए इसको, कहीं हो सकता है रिपीट कर दें। अब देखिए उस ऑथर का नाम बताइए जिनको साहित्य अकादमी अवार्ड वो जीते इस बार मिला है उनको, who won the Sahitya Akademi award 2019, किस बुक के लिए मिला है? The an era of darkness. The author who won the Sahitya Akademi award 2019 for his book an era of darkness the British empire in India. तो कौन है उस बुक के ऑथर, कौन है? द एरा ऑफ डार्कनेस बहुत फेमस बुक है और इस बुक के लिए उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला है 2019 में। तो yes you are right, Shashi Tharoor इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, शशि थरूर। इनकी बहुत सारी किताबें हैं जो कि एग्जाम में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 24। देखिए सावित्री बाई फुले, ठीक है, ये किस स्टेट से हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। सावित्री बाई बहुत ही, मतलब मैं इनके बारे में क्या बोलूँ, बहुत बड़ी रिफॉर्मर हैं। तो veteran freedom fighter, social reformer and feminist Savitri Bai Phule, ये किस स्टेट से हैं? तो देखिए इनके बारे में थोड़ा सा मैं बताता हूँ। ये एक्चुअली है तो वैसे महाराष्ट्र से, ठीक है, महाराष्ट्र से, और ये वो लेडी हैं, इनको आप ऐसे समझिए, she is regarded as the first female teacher of India, male teacher. और आप लोग समझते होंगे कि देखिए पहले था कि लड़का लोग पढ़ाता था, मेल लोगों का वर्चस्व था, वो लोग पढ़ाया करता था, लेडीज़ पढ़ाएगी ऐसा तो कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। तो ये वही सावित्री बाई फुले हैं जो कि इस सोच को, इस मानसिकता को चेंज करके और इस समाज में लेडी टीचर को उन्होंने उत्पन्न किया है। और इनके साथ जो इनके हस्बैंड थे ज्योतिराव फुले, वो भी इनके साथ आ, सहयोग किए थे इनके इस अभियान में। तो यही हैं वो रिफॉर्मिस्ट। तो इनको याद रखिए कि ये वो पहली फीमेल टीचर हैं।
कौन है? सावित्रीबाई फुले महाराष्ट्र से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुल्तान काबूस बिन सैयद, ठीक है, ये किस कंट्री से हैं? ये अरब वर्ल्ड के लॉन्गेस्ट सर्विंग रूलर हैं, ठीक है। सुल्तान काबूस बिन सैयद, जिनका हाल में ही निधन हो गया है, ये किस कंट्री से हैं? और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओमान, ये ओमान से हैं, ठीक है। सुल्तान काबूस बिन सैयद ये ओमान से हैं, ये अरब कंट्री के सबसे लॉन्गेस्ट सर्विंग रूलर भी हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने 3MARCH के शिफ्ट 1 का पूरा current affairs, sorry current affairs नहीं, हम लोगों ने उस पूरे सेट को ही कंप्लीट कर लिया अच्छे तरीके से। तो अब आपका, आपका अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि ईमानदारी पूर्वक कमेंट में आप बस ये करें। देखिए आपका कमेंट मैं क्यों फोर्सफुली कह रहा हूँ करने के लिए, क्योंकि अगर कोई बच्चा 20 प्लस में करता है तो मुझे भी खुशी होगा कि वो स्टूडेंट्स अभी कंटिन्यू में मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हैं और यहाँ पर अगर 20 प्लस में वो करेक्ट कर पा रहे हैं तो मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा आपके इस स्कोर को देखकर, ठीक है। 15 प्लस तक के लिए भी मैं मोटिवेट रहूँगा, लेकिन अगर बहुत सारे बच्चे को 15 से कम आएगा तो कहीं ना कहीं मुझे डिमोटिवेशन मिलेगा कि कोई बच्चे को फ़ायदा ज़्यादा हो नहीं रहा है, ठीक है। लेकिन ये मेरा विश्वास है कि आप लोग डेफिनेटली 15 प्लस तो आप लोग किए ही होंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस, इस सेशन को अटेंड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसको मैं पूरे मन से दिल से इस सेशन को अटेंड करवा रहा हूँ, मतलब आपको पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके जो बगल में बेल आइकन होगा उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि नोटिफिकेशन आजकल जा नहीं रहा है मेरे चैनल से, जो भी मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो वो करके। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.